नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं Abhisar Sharma. न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आजाद हैं तेरे। तो आखिरकार Supreme Court यह कह रहा है कि NEET के paper leak हुए हैं और अब उसने सीबीआई, NTA, मोदी सरकार से, यह कहा जाए भाजपा एनडीए सरकार से कठिन सवाल पूछे हैं। वो कठिन सवाल क्या है कुछ देर बाद, मगर मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों, याद कीजिएगा जब ये मामला सबसे पहले सामने आया था, आपके स्क्रीन पर यह हैं शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan, इन्होंने paper leak मानने से ही इनकार कर दिया था। फिर आपको याद है किस तरह से विपक्ष पर निशाना साधा जा रहा था, पूरा एक टूल किट चल पड़ा था जो tejashwi yadav पर निशाना साध रहा था, प्रियंका गांधी वाड्रा पर निशाना साध रहा था। यानी कि भारतीय जनता पार्टी अपनी जिम्मेदारी लेने के बजाय सब कुछ कर रही थी। बिहार में 12 लोगों की गिरफ्तारी हो गई थी, मगर शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan तब भी कह रहे थे कि paper leak नहीं हुआ है। गुजरात के गोधरा में करोड़ों रुपए लेकर चीटिंग करवाई जा रही थी, मगर मजाल है कि शिक्षा मंत्री मान लें कि कुछ गड़बड़ हुई है। और अब chief justice of India D Y चंद्रचूड़ ने कहा है कि paper leak तो हुआ है और उन्होंने कुछ कठिन सवाल पूछे हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपके सामने लेकर आना चाहूंगा वो पांच मुद्दे जो Supreme Court ने उठाए हैं अपनी सुनवाई के दौरान। मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि अब इस मामले को लेकर 11 तारीख को सुनवाई होनी है। सभी पक्षों से, चाहे NTA हो, सीबीआई हो या फिर याचिकाकर्ता, सबसे कहा गया है कि वो अपने जवाब पेश करें। मगर जो पांच बड़ी बातें सामने उभर कर आई हैं, मैं उसकी चर्चा करना चाहूंगा। साथ ही मैं आपको बतलाऊंगा कि इस मुद्दे पर किस तरह की राजनीति शुरू से लगातार हो रही है, यानी कि हमारे बच्चों के भविष्य के बारे में जवाब नहीं देना, खिलवाड़ करना और मुद्दों से बचते रहना। वो पांच बड़े मुद्दे, Supreme Court की पांच बड़ी बातें। यह साफ है कि paper leak हुआ है। सवाल यह है कि इसका दायरा कितना बड़ा है। दो स्टूडेंट्स की गड़बड़ियों की वजह से पूरी परीक्षा रद्द नहीं कर सकते। दोषियों की पहचान नहीं हुई तो दोबारा एग्जाम कराना होगा। क्या पता नहीं लगा सकते कि पूरी परीक्षा प्रभावित हुई है या नहीं? अगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से paper leak हुआ है तो यह जंगल में आग की तरह फैलता है। ये पांच बड़ी बातें Supreme Court ने कही हैं। और फिर सभी पार्टियों से एक-एक करके सवाल किए गए। सबसे पहले NTA, जी हां, वो NTA जो कि इस तरह के एग्जाम्स कंडक्ट करती है, वो NTA जो सवालों के जवाब नहीं देती है, वो NTA जो खुद सवालों के कटघरे में है, उसके बारे में क्या कहा Supreme Court ने आपकी स्क्रीन पर। NTA से फुल डिस्क्लोजर रिपोर्ट मांगी है।
नेचर ऑफ paper leak, यानी पेपर किस तरह से लीक हुए, वो स्थान जहां से लीक हुआ। तीसरा, लीक की घटना और परीक्षा के बीच का समय अंतराल बताएं, यानी कि जो लीक हुआ है और परीक्षा दोनों के बीच में कितना वक्त था। एक डिस्क्लोजर देना चाहिए कि लाभार्थियों की और सेंटर्स या शहरों की पहचान के लिए अब तक क्या कदम उठाए गए, उसका प्रोसेस क्या अपनाया गया। इसके अलावा अब तक क्या कार्रवाई की गई, अब तक लाभार्थी के रूप में पहचाने गए छात्रों की संख्या कितनी है। NTA से Supreme Court ने सीधे, स्पष्ट और कठिन सवाल पूछे हैं। इसके अलावा दोस्तों सीबीआई से भी कठिन सवाल पूछे गए। सीबीआई से कहा जांच रिपोर्ट सौंपे। Supreme Court ने सीबीआई को निर्देश दिया है कि agency NEET UG paperleak मामले में अब तक हुई जांच की एक रिपोर्ट कोर्ट के सामने पेश करे। इसके अलावा इस मामले में करीब दो दर्जन, यह कहा जाए तीन दर्जन याचिकाकर्ता हैं दोस्तों, उसके बारे में भी Supreme Court ने तल्ख टिप्पणी की है। Supreme Court ने क्या कहा है आपकी स्क्रीन पर। याचिकाकर्ताओं से कहा कंसोलिडेटेड सेट दें, यानी कि जमा करके आप अपनी याचिका दें। Supreme Court ने कहा कि हम आपको एक दिन का समय देंगे, हम चाहते हैं कि सभी याचिकाकर्ताओं के वकील जो रीटेस्ट की मांग कर रहे हैं बुधवार को हमें एक कंसोलिडेटेड सेट दें जो 10 पेज से अधिक ना हो। दोस्तों जैसे कि मैंने बताया तीन दर्जन याचिकाकर्ता हैं इसमें, 38 याचिकाकर्ता इस पूरे मामले में, जिसमें NTA की भी कम से कम दो से तीन याचिकाएं यहां पर दर्ज हैं। याद कीजिएगा दोस्तों जब यह मामला सामने आया था, अहंकार से भरे हुए शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan, उन्होंने इसका दोष जो है कांग्रेस पर मढ़ दिया था। यह कहा था कि कांग्रेस इस मुद्दे पर सुनवाई कर रही है। आपको उनका शुरुआती बयान याद है या भूल गए? मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं। Dharmendra Pradhan ने कहा था NEET परीक्षा मामले में NTA माननीय Supreme Court के निर्देशों का पालन करते हुए उचित कार्रवाई करने को कटिबद्ध है। माननीय Supreme Court के निर्देशानुसार एक हजार पांच सौ तिरसठ विद्यार्थियों की परीक्षा दोबारा कराई जाएगी। NTA पर तो दोष मढ़ने का सवाल ही नहीं पैदा होता। आगे, NEET परीक्षा में किसी प्रकार की धांधली, भ्रष्टाचार या paper leak की कोई पुख्ता जानकारी सामने नहीं आई है, यह बात शिक्षा मंत्री ने कही थी। और कुछ दिनों बाद जब मीडिया ने इस पर दबाव बनाया था, जी हां, कुछ चुनिंदा मुद्दे जिस पर मीडिया डिबेट करता है, जब मीडिया ने इस पर दबाव बनाया था तब जाकर शिक्षा मंत्री ने कहा कि सरकार पर विश्वास कीजिए, हां paper leak हुआ है, हां गड़बड़ हुई है। याद कीजिएगा तब उन्होंने क्या कहा था।
Have faith on government, have faith on system.
Nothing wrong can be tolerated by government. मैं सभी को निवेदन करना चाहूंगा, सारे विद्यार्थी मित्रों को, आप आश्वस्त रहिए।
Number.
मगर समानांतर तौर पर मीडिया का भी एक खेल चल रहा था। भारतीय जनता पार्टी के नेता और बिहार के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और सीधा दोष किसी और पर नहीं, tejashwi yadav पर मढ़ देते हैं। मास्टरमाइंड के लिंक tejashwi yadav से बता देते हैं। यह बात अलग है कि वो दिन है और आज का दिन tejashwi yadav से पूछताछ तक नहीं हुई है। ये लोग सिर्फ और सिर्फ राजनीति करना जानते हैं। सीधा सवाल है दोस्तों, अगर tejashwi yadav के लिंक्स हैं तो अब तक पूछताछ क्यों नहीं की गई? भाई पूछताछ होनी चाहिए ना, बताइए क्यों अब तक इस मुद्दे पर पूछताछ नहीं हुई है? राहुल गांधी ने NEET के अभ्यर्थियों से मुलाकात की, उनके दर्द को समझने की कोशिश की थी, लगातार उनसे मंत्रणाएं करते रहे। सीधा सा सवाल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विश्व विजेता क्रिकेट टीम से मुलाकात कर सकते हैं, उनके साथ फोन पर बात कर सकते हैं, तस्वीरें सामने उभर कर आई थी। सीधा सा सवाल, क्या प्रधानमंत्री NEET के अभ्यर्थियों के प्रतिनिधियों से मुलाकात नहीं कर सकते थे, उनसे बात नहीं कर सकते थे? अलबत्ता उनका मीडिया भाजपा के टूल किट पर चल रहा था, वही बकवास कह रहा था जो आप देखने वाले हैं। ये देखिए इंडिया टीवी, paper leak के सिकंदर से तेजस्वी का कनेक्शन क्या है, गेस्ट हाउस वाले मंत्री जी पर नया खुलासा क्या, सीधे tejashwi yadav को घेर लिया। फिर ये देखिए, NEET पेपर मामले से tejashwi yadav का क्या कनेक्शन है, आज तक ने शो किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आखिरकार इस मुद्दे पर तब अपनी जुबान खोली थी जब राहुल गांधी लगातार इस पर दबाव बना रहे थे। राहुल गांधी NEET के अभ्यर्थियों से मुलाकात कर रहे थे, लगातार मुलाकात कर रहे थे, मगर मजाल है कि प्रधानमंत्री कुछ कहें। फिर संसद में जब बहस होती है, जब राहुल गांधी अपना ऐतिहासिक भाषण देते हैं, तब जाकर प्रधानमंत्री कहते हैं कि हम अपने छात्रों को भरोसा दिलाना चाहते हैं कि कोई कोताही नहीं बरती जाएगी, कड़ी कार्रवाई की जाएगी, तब जाके प्रधानमंत्री ने कहा। आज Supreme Court कह रहा है paper तो लीक हुआ है। Supreme Court सीबीआई से कठिन सवाल कर रहा है, Supreme Court NTA से कठिन सवाल कर रहा है, और इन सवालों के जवाब सरकार को देना पड़ेगा, क्योंकि मुद्दा हमारे बच्चों के भविष्य का है। हम उसे नजरअंदाज किसी भी कीमत पर नहीं कर सकते, क्योंकि मामला बच्चों के भविष्य को लेकर है। क्या यह कठिन सवाल गोदी मीडिया करेगा? क्या सरकार साफगोई से जवाब देगी, या फिर दोष किसी और पर मढ़ दिया जाएगा? हम तो इंतजार करेंगे और इसी मंच पर सवाल लगातार करते रहेंगे। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।